हेलो फ्रेंड्स आज हम लॉलिता इन 1997 के एक हॉलिवूर्ड मूवे एक्स्प्रेंड करने वाले हैं ये मूवी एक बहुती कॉंट्रवर्शन नोवल पर बेस्ट है ये मूवी एक सची घटना पर आधरीत है इस मूवी में कुछ चीज़े आपको गलत लग सकती है क्योंकि इस मूवी के कैरेक्टर ही गलत है तो चलिए इस मूवी एक्स्प्रेंड करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा में कैरेक्टर हमबर्ट एक गाड़ी में दिखता है ये इंज्योर्ड है और ये चलता जा रहा है हमबर्ट फिर उसके लाइफ की स्टोरी हमें सुनाता है यह कहता है कि लली ता मेरा प्यार थी मेरा सब कुछ थी, मेरी जिंदेगी थी यह जो स्टोरी है यह हमबर्ट की पॉइंट अफ विव से इसी वज़े से यह ज़रा डियोल हो सकती है आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो अपनी खुद की गलत चीज़े भी रोमेंटिसाइज करकर या कुछ सही तेरिके से बताना चाहता है पर आप ज़रा ओपन माइंड रखिये कि चीज़े किस तरह से एक्च्वल में हुई होगी और फिर इससे एनलाइज करिये हमबर का बच्वन यानिक 1921 हमें दिखता है हमबर कहता है कि जब मैं छोटा था सिर्फ 14 साल का तभी उसे प्यार हो गया था उसके टाउन में एक लटके आई थी जिसका नाम एनाबेल था इसके प्यार में बढ़ गया था इसके बाद इन दोनों की रिलेशन्शिप भी हुई थी एक दोनों दुसरे से बहुत प्यार करते थे पुरा समर इन्होंने एक साथ गुजरा था बहुत सारी मेमरीज इन्होंने बनाई पर एनाबेल को एक बीमारी हो गए सिवज़े से वो मर गई इसके बाद हमबर हार्ट ब्रोकोन हो गया हमबर फिरम से कहता है कभी दूसरी बार मुझे प्यार हुआ ही नहीं तो हमेशा एनाबेल को ही याद करता रहा इसके बाद उसके लाइफ का वो एक अलग इंसिडन्ट सुनाता है गयता है कि वो प्रोफेसर बन चुका था उसे और एक अच्छी सी जॉब मिलने वाली थी जहाँ पर वो टीचिंग करने वाला था हमबर एक इंगलिश टीचर था और वो फ्रांस जाकर आया हुआ था तो उसे उनके कल्चर पर एक बुक लिखनी थी उसे जॉब को जॉइन करने में थोड़ा सा टाइम था और ये टाइम वो बुक लिखने में बिताना चाहता था थोड़ी शानती उसे मिलनी चाहिए इसलिए एक छोटे से गाव में उसके अंकल के साथ हो रहना चाहता था जब उसकी अंकल उसे स्टेशन पर लेने के लिए आए और घर लेकर गए तो उनका घर बड़बाद हो चुका था वहाँ आग लगी थी और सब कुछ तबाह हो गया है हमबर्ड को कही न कही तो रहना है तो हमबर्ड के अंकल उनके फ्रेंड की यहाँ इनका इंतजाम करवा देते है अंकल का फ्रेंड पहले ही मर चुका है और उसकी वाइफ अफ वहाँ रहती है फ्रेंड की वाइफ के पास खाली रूम है तो यहाँ पर हमबर्ड रह सकता है फ्रेंड की वाइफ का नाम हेज होता है जब हमबर्ड को देखती है तो इंस्टनली उससे वह attracted होती है हमबर्ड फ्रांस जा चुका है तो इसे भी यह बहुत यह अच्छा लगता है हमबर्ड को उसका रूम दिखाती है जब हमबर्ड रूम दिखता है तो उसे जरा भी पसन नहीं आता क्योंकि इसमें बहुत जादा मैस होती है हमबर्ड फ्र अपने प्लांस इंस्टनली चेंज कर लेता है उसे लगता है कि अब उसे यहाँ नहीं रहना चाहिए हेस भी यह समझ जाती है हेस फिर कहती है कि चलो नीचे तुमें एक में जगा दिखाती हो तुम पहले हो देख लो उसके बाद अपना माइंड तुम मेक अप करना एक अच्छी सी गार्डन हेस की होती है जो हमबर्ड को दिखाना चाहती है नीचे जब वो उससे लेकर जाती है तो हेस की डॉटर हमबर्ड देखता है हेस की डॉटर का नाम ही लोलिता है जो हमारी फिल्म का टाइटल है जब हमबर्ड ललिता को पहली बाद देखता है तो उसे एनवेल की याद आती है एनावबल और हमबर्ड दोनों 14 years के ही थे जब एक दुसरे से उन्होंने प्यार किया था और ललीता भी 14 years की है हमबर्ड सिर्फ ललीता के पास रहना चाता है इसी वज़े से रूम लेने का decide करता है हमबर्ड काम करता है उसके एक डायरी होती है जिसमें ललीता के बारे में लिखता है ललीता में झो पावर है कि कोई भी देख नहीं सकता पर मैंने ये ढूम ली है ललीता का room हमबड के room के सामने ही होता है रात में हमबड अपनी book पर काम कर रहा होता है उसके type writer का आवाज आता है तो ललीता आ जाती है हमबड केता है क्या मेरी वज़े से तुम सो नहीं पा रहे और वो अपनी writing बन कर देता है ललीता कुछ भी बोलती नहीं और नीचे आ जाती है फ्रीच से आइस्क्रीम निकालती है और खाती है ये सब हमबड नीचे आकर देख रहा होता है नेक्स डै में देखता है कि हमबड अपने बुक पर काम कर रहा होता है तब ललीता उसके पास आती है तो कहती है कि उसे बहुत ही नीन आ रही है, हमबर्ट भी कहता है कि मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, लिल्टा पुछती है क्या तुम सो नहीं पाते हैं, हमबर्ट कहता है तुम्हें क्या बताओ, मुझे नीन भी नहीं आती, लिल्टा फिर डायरेक्ली हमबर्ट के पास आ जात ललीता जल्दी से अपने रूम में चली जाती है नेक्स जे ललीता हमबड के लिए ब्रेकफास्ट लेकर आती है तो कहती है कि प्लीज मौम को मन बताना मैंने तुम्हारे सब कुछ वेकंस खा लिये है यहाँ पर वो हमबड से फिलर्ट कर रही होती है इसके बाद हम दिखता ह ललीता हेज और हमबड यह सब जुला जुल रहे होते हैं यहाँ पर ललीता हमबड के पास ही बेठी हुई होती है हेज शैंपेन पीरे होती है उसका क्लास खतम हो जाता है तो वो चली जाती है ललीता हमबड से कहती है कि मेरी मदर तुमें लाइक करने लगी है तुम जो भी कि भी मान लेगी ललीटा फिर अमबर्ट को कहती है फिर लेक ललीटा को जाधा यहां बेटना नहीं होता तो लीजिक लगाती है और करती है हमबर्ट ऑर हेज अब यह दोनों अकेले बैलकनी में हैं को इसे बात करनी है पर हमबड इसमें इंटरस्टेत नहीं है, वो अंदर जिकता है और लली ता जो डांस करी होती है, यही देखने लग जाता है, इसके बाद हम देखते हैं कि यह तीनों लेक पर आये हुए है, हेज आज भहुत ही रोमेंटीक होती है, हमबड से कहती है, कि मेरा पिर कहा जाएगी हेज कहती है कि जल से जल मैं उससे समर कैम भेज़ दूंगी और उसके बाद उसे बोटी में डालने वाली हूँ इसके बाद ललीता हमें डारेक्ली summer camp पर जाती हुई दिखती है हेज ने ललीता को कहा होता है कि हमबर्ड भी इसके लिए agree करता है ललीता को बहुत ही heart broken महसुस होता है जब ललीता यहां से जा रही होती है तो हमबर्ड अपनी खिड़की से इसे देखता है ललिता गाड़ी से उतर जाती है और हमबड के रूम में आ जाती है उसे गली लगाती है और किस करकर चली जाती है हमबड फिर ललिता की रूम में आता है ललिता के कपड़े हाथ में लेता है और उसकी खुशबू लेता है हमबड को फिर एक मेट आकर हेज का लेटर दे कर जाती है इस लेटर में हेज ने हमबड को प्रोपोस किया होता है लेटर में वो लिखती है कि मैं तुम से बहुत ही प्यार करती हूँ और मैं तुम से शादी करना चाहती हूँ अगर तुम यह नहीं चाते तो तुम यहाँ से अभी चले जाओ क्योंकि उसका डिल तुट जाएगा अगर वो फिर से हमबट को इस घर में देखीगी अब हमबट हमसे केता है उसके दो विक्स बाद ही हम दोना ने शादी कर ली अगर उसने यह शादी नहीं की तो ललीता को फिर से कभी भी देख नहीं पाएगा यह ललीता के साथ रहने का उसका एक चांस है इसी वज़े से वो इसे एक्सेप कर लेता है एक दिन हमबट की रूम में आती है तो वो कुछ लेकरा होता है एक ड्रॉवर देखती है जो लॉक्ट होता है यह हमबट से बूछती है कि इस ड्रॉवर में क्या है हमबट केता है कि मेरी कुछ सिक्रेट चीजे है इसके बाद हमबट हमसे केता है कि हेज मेरे साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर हमेशा मैं उसे एग्णोर करता रहा जाता है और नशे की दवाई लिकर आता है जो हेज के खाने में वो मिला देता है जिससे हेज जल्दी से सोच जाए यानि कि उसके साथ वो कुछ कर नहीं पाए एक दिन हमबर्ट बहार गया था और जो वो घर पर वापस आया तो हेज रो रही थी हमबर्ट का ट्रॉर उसने ओपन कर लिया था हमबर्ट जो भी सब पहे जलसी जल्दी मुझे डिवोस दे दो हमबर्ड को आप क्या करना चाहिए कि कुछ भी समझ में नहीं आता हमबर्ड कहता है कि हम कुछ ड्रिंक्स लेते इसके बाद मैं तुम्हें सब कुछ समझाऊंगा हमबर्ड थोड़े टाइम में ड्रिंक्स बनाता है जब वो लीविंग रूम में आता है तो उसे एक कॉल आता है इस कॉल पर उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ मर चुकी है वो कहता है कि मेरी वाइफ तो घर में ही है जब वो देखने के लिए जाता है तो हेज वहाँ नहीं होती वो बहार भागते भागते जाता है हेज के हाथ में लेटर्स थे जो पोस्ट करने वाली थी हमबर्ड के बारे में सब को छीजे वो बता देने वाली थी पर ये करने से पहले ही रस्ता क्रॉस करते वक्ट उसका एकशिड़न्ट हो गया और वो मर गई हमबर्ट को हेस के लेटर मिल जाते हैं और वो जला देता है हमबर्ट अब बहुत ही खुश है क्योंकि उसके और ललीता की बीच में सिर्फ हेस थी और वो अब मिट चुकी है हमबर्ट फिर ललीता को लेने के लिए समर कैम आता है वहाँ की समर कैम की लेड़ी उसे कहती है कि ललिता को लेने के लिए चारली को में भेशती हो चारली और ललिता एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड है ये सुनकर हमबर्ड को जरा जिलस में सुझता है ललिता हमबर्ड को देखकर बहुत ही खुश है ललीता अपने मदर के बारे में हमबर्ट से पुछती है ललीता को पता नहीं है कि उसकी मदर मर चुकी है हमबर्ट कहता है कि मदर बिमार है इस वज़े से उसमें लेने के लिए नहीं आई गाड़ी में ललीता हमबर्ट से कहती है कि मैं तुमसे फेद फूल नहीं रही यानि कि दूसरे लटकों के साथ उसने बहुत सारी चीज़े की है ललीता कहती है कि मुझे लगता है कि तुम्हें इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा हमबर्ड केता है तुम ऐसा क्यों कह रही हो ललीता बोलती है कि मैं कब से इस गाड़ी में हूँ तुमने अभी तक मुझे किस नहीं किया है हमबर्ड फिर गाड़ी रोक लेता है और ये दुनों दूसरे को किस करते तब वहाँ से एक पुलिस की कार आ जाती है यहाँ इस एरिया में एक चोर था जिसको ढून रहे है ललीता हमबर्ड के लाब में बेटी हुई है यह देखकर बुलिस भी शर्मा जाता है और आगे चला जाता है हमबर्ड ने ललीता और उसके लिए एक अच्छा सा होटेल बुक किया होता है वो एकी रूम बुक करता है जहाँ पर एकी बेट में ललीता के साथ उसे सोना पड़े होटेल के लॉभी में ललीता एक आदमी को देखती है इस आदमी के डॉक के पास ललीता जाती है यह आदमी केता है कि मेरा डॉक किसी को भी पसंद नहीं करता पर तुम उसे अच्छी लगती हो इसके बाद हमबड ललीता को उसके रूम में लेकर जाता है ललीता जब इदेखती है तू बूछती है कि क्या हम दोनों एक ही बेड़ पर सोने वाले है अगर मदर को पता चला तो हम दोनों को मार देगी हमबड फिर एक्सक्यूस बनाता है वो कहता है कि हम उतने रीज नहीं है कि दो अलग-अलग रूम ले सके हमबड ललीतों को बताने की कोशिश करता है कि वो दोनों एक ही रूम में है तो उन दोनों में कुछ हो सकता है पर योद बोल नी बहुत पा रहा होता इसने बहुत सारे plays लिखे होते हैं ललीता इस आदमी से attracted होती है जब ये दोनों अपने room में आ जाते हैं तो हमबर्ड ललीता के shoes विगरा निकालता है ललीता बोलती है कि क्या मैं तुम्हें बताओ कि क्या मैं मैंने क्या क्या किया था हमबर्ड कहता है कि अब तुम अच्छे से race करो इसके बाद हम तुम्हारी सब कुछ story सुनेंगे हमबर्ड smoke करने के लिए बाहर आ जाता है यहाँ पर उसे फिर से वो writer दिखता है यह जो writer है इसका नाम होता है Quilty Quilty और हमबर्ड एक दुसरे से बात करते हैं जनरल वेदर के ऐसा है किस तरह का यह hotel है इसके बारे में वो बात करते हैं पर हमबर्ड को हमेशा लगता है कि Quilty उसकी daughter के बारे में ही बात कर रहा है यह जो वो आज ललीता के साथ है तो उसे वो ज़रा डर रहा है उसका conscious है कह रहा होता है कि सब लोग को पता है कि वो ललीता के साथ क्या करने वाला है हमबर्ड फिर रात में आकर ललीता के बेड़ पर ही सो जाता है जब सुबा होती है तो ललीता उसे किस करने लग जाती है उसके कान में कुछ बात उसे कहती है हमबर्ड सप्राइस्ट होता है वो कहता है क्या तुमने ये सब चीज़े की क्या हैं पर ललीता कहती है कि तुम सप्राइस्ट हो जाओगे इसके बाद ये दोना इंदूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है नेकसिन में ये ट्रैवल कर रहे है हमबड हमसे कहता है कि जिस तरह से शिकारी किसी एनिमल का हंड करता है उसे जिस तरह से लगता होगा उसी तरीके से मुझे आज लग रहा है ललीता कहती है कि एक जगा पर गाड़ी जरा रोक लो उसे जरा कॉल करना होता है या अपनी मदर को कॉल करना चाहती है पर हमबड उसे कॉल करना नहीं देता उसे फिर वो सज बता देता है ललीता राद में बहुत रोती है वो हमबड को हेट करती है पर थोड़ी देर में हमबड के पास आ जाती है हमबड कहता है कि उसने मुझे फिर माफ कर दिया था उसके पास कोई option में नहीं था क्योंकि उसकी मदर मर चुकी है हमबड ललीता के साथ पुरी कंटी घुमना चाहता था यह दोनों अब उनके जरनी में चल पड़े अब यह दोनों travel करते थे ललीता हमेशा हमबड को चिड़ाती रहती थी उसे एरिटेट करती थी पर हमबड भी यह नहीं नहीं है पर इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता था कभी कभी ललीता को अपनी मदर की याद आदे थी तो बहुत रोती थी अमबड की छुट्टी अब खतम हो चुकी है जहां पर उसे जॉब करना होता है उस city में वह ललीता के साथ मूव हो जाता है ललीता को भी एक स्कूल में वहाँ एडमेशन लेकर देता है ललीता की स्कूल बहुत ही open minded है ललीता को भी जादा पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है तो इस स्कूल उसे support करती है थोड़े दिन गुजर जाते हैं और इनका रूटीन अच्छे से चल रहा होता है स्कूल में एक play होने वाला है जिसका part ललीता को बनना है पर हमबड को लगता है कि ललीता अगर दूसे लेड़कों से मिलेगी तो उसके साथ उसका चक्कर हो सकता है इसे वाज़े से वह insecure है और ललीता को मना करता है ललीता मानने वालों मैंसे नहीं है ललीता हमबड के पास जाती है और उसे रिजाती है और उसे वो मना ही लेती है हमबड ललीता को थोड़े से पैसे देता है कि अपने आप पर वो खर्च कर सके ललीता ये पैसे भी ज़रा बढ़ा लेती है एक दिन ललीता की टीचर ललीता के बारे में बात करने के लिए हमबड को बुलाते है वो ललीता को लेकर जरा चिंदी थे हमबड बोचता है कि किस वज़े कि तुम्हें चिंदा है हमबड थोड़ा सा डरने लग जाता है उसे शक आता है कि ललीता ने उन्हें सब कुछ बता दिया होगा पर यह इसके बारे में नहीं होता ललीता की टीचर कहते है कि ललीता जब सेक्स एजुकेशन का टॉपिक आता है तो उसमें बहुत ही डिस इंटरस्टेड है हमबड थोड़ा सा हसता है पर अपने आपको कंट्रोल कर लेता है हमबड कहते है कि मैं इसके बारे में उसे समझाऊंगा एक दिन हमबड को पियानो टीचर का कॉल आता है ललीता एक्चुल में उसके पियानो के क्लासेस कर ही नहीं रही है हमबड फिर ललीता को बोस्ता है तुमारे क्लासेस किसे चल रहे है ललीता कहती है एक दाव मस चल रहे है Humbard कहता है कि तूने दो Classes Miss की है तुम कहा थी Lalita कहती है कि मैं मेरे Friend के साथ थी वो Play की तैरी कर रहे थी Humbard इस वर Believe नहीं करता Lalita से उसकी Friend का Number लेता है Lalita ने जो कहा था उसकी Friend भी वही कहती है Lalita फिर गुशे में घर से बाहर निकल जाती है हमबर्ड उसे सिटी में बहुत ढूनता है ललिता एक कैफे में होती है ललिता फिर उसे कहती है कि मैंने अपना मन बना लिया है वो हमबर्ड के साथ सब कंट्री घुमना चाती है पर इस बार ललिता लोकेशन चूज़ करेगी हमबर्ड को भी सुनकर बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसे लगता था कि ललिता उससे दूर जाना चाती है यह दोनों फिर अपने सफर में निकल पड़ते हैं यह अलाग अलक टाउन गुमते हैं पर एक दिन हमबर्ड नोटिस करता है कि उनका कोई पीछा कर रहा है यह ललिता को एक नोटबू निकलने के लिए चेता है और उसपर नबर्द नोट कर लेता है ललीता हमेशा चिंगम खाती रहती है तो हमबर कहता है कि इस पर चिंगम मत लगाना एक दिन हमबर गाड़ी में पेट्रोल भरवाने के लिए रुपता है तो ललीता किसी से बात करी होती है यह वही आदमी है चो इनका पीछा कर रहा था हमबर जल्दी से भागते भागती ललीता के पास जाता है पर तब तक वो आदमी वहाँ से निकल चुका है हमबर ललीता से पूछता है कि आदमी क्या बोच रहा था ललीता कहती है कि वो आदमी सिर्फ डारेक्शन बोच रहा था हमबड भी लगीदा को समझाता है कि तुम्हीं यंग हो और लोग तुम्हारा एडवांटेज लेना चाते है तुम्हें किसी भी स्टेंजर से बात नहीं करनी है अब फिर से थोड़े दिन गुजर जाते है एक दिन यह जंगल से जा रहे है और फिर से हमबड को लगता है कि उनका कोई पीचा कर रहा है हमबड एक जगा पर गाड़ी रोक लेता है उनकी पीचे पे जो उसका पीचा कर रहे थी एक गाड़ी भी रोक जाती है हमबड गाड़ी से बाहर निकलता है और उस गाड़ी के सामने चलने लग जाता है जो उनका पीचा कर रहा था वो जल्दी से गाड़ी रिवर्स में लेता है और वहाँ से भाग जाता है आगे चल कर हमबर्ड फिर से लिलिता को कहता है कि उसे वो कागस दे जिस पर उसने नमबर प्रेट लिकी हुई थी पर लड़ीता ने इस पर जिंगम जिटका दिया था और गाड़ी का नमबर इस कागस पर नहीं है हमबर्ड बहुत इचिर जाता है और लड़ीता को स्लैप करता है ललीता रोते रोते गाड़ी से बाहर निकल जाती है ये उस पर बहुत नाराज है पर हमबर्ड उसके पास आता है और उसे स्वारी कहता है एक टाउ में हमबर्ड और ललीता एक मॉटल में रुखती है हमबर्ड को श्रूट से गरा लेने के लिए बाहर जाता है जब वो वापस आता है तो ललीता को पैश देखता है यह ज़रा डाइटी होते है तो हमबड कहता है कि मुझे पता है तुम कहीं बाहर जाकर आए हो ललीता इस पर खुश ही बोलती नहीं यह सब वो डिनाई कर देती है Hamba Ard Lalita को जो भी सब पैसे देते था यह सब वो सेव कर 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 रखती थी Hamba Ard उसे पुछता है कि यह सब पैसे तुम क्यों सेव कर रही हो पर Lalita इस पर कुछ भी बोलती नहीं इन पैसों को ले कर इन दोनों में जगड़ा हो जाता है Hamba Ard को लगता है कि करते हैं कि तुम अब घर चले जाओ तुम यहां रुके भी तो तुम उससे मिलने पाओगे क्योंकि वो बिमारी तुमें भी हो सकती है हमबर्ट अगली सुबह फिर सो हस्पिटम में कॉल करता है लेलिता कैसी है यह वो पुछता है भागी नर्स कहती है कि उसके अंकल आये थे और उसे लेकर चले गए हमबर्ट बहुती डर जाता है कि एसा कैसे हो सकता है हमबर्ट फिगर आउट करता है कि उनका जो पीछा कर रहा था वही लेलिता को लेकर चला गया है भागते भागते हो हस्पिटल में आता है और डॉक्टर को मारने लग जाता है उसे लगता है कि ह हुस्पिटल ने मिलकर ये चाल चली है हमबर्ट फिर ललीता को ढूणने लग जाता है अलग-अलग शहर में हो जाता है अलग-अलग मॉटेल चेक करता है हुस्पिटल से डिश्चार्ज लेते वल्ग जो आदमी ललीता को लेकर गया था उसने अपना नाम और अपनी साइन द लुके थे हमबर्ट हम से कहता है कि ललीता को ढूणने के लिए उसने पूरे दो महिने लगाया पर फिपी उसे ढूण नहीं पाया अब इसके बाद डारेक्ली तीन साल गुजर जाते है हमबर्ट को एक दिन ललीता का लेटर मिलता है इस लेटर में ललीता लिखती है कि अपने साथ एक गन मी लेता है तागे प्रैक्टिस करता है जो ललीता को उससे जुदा करकर लेकर गया था उसे उसे बदला रेना है फाइनली वो ललीता के पास भूर चाता है अमबड ललीता के हस्बंड को देखता है यह आदमी नहीं है जो उनका पीछा कर रहा था अमबड उसे बात नहीं करना चाहता हमबर्ली ललीता से पुच्छता है कि हो कौन था ललीता गई थी कि उसके साथ वो चली गई थी ललीता फिर कहती है कि वो बुड़ा आदमी था वो sexually active नहीं था पर उसे छोटी लड़कियों की फिल्म बनाना अच्छा लगता था वो मुझसे भी वही काम करवाना चाहता था इसलिए मैं वहाँ से भाग गई इसके बाद वो दूसरे लड़के से मिली और उससे उसने शादी कर ली अमड़ फिर ललीता को कहता है तुम्हे जो पैसे में देने वाला हो यह तो तुम्हें मिलने वाले है पर इससे पहले मैं तुमसे कुछ क्Р reflections पोचना चाहता हूँ था अगर ललीता उसके साथ रहेगी तो उससे सब कुछ देना चाहता है उसके बहुत ही प्यार में है कि वो ललीता से कहता है। ललीता बोलती है कि मैं कभी भी तुम्हारे प्यार में नहीं थी। मेरे पास कोई आप्शन नहीं था, इसे वज़े से मैं तुम्हारे साथ द्रे रही थी। ललीता को सिर्फ थाउजन डॉलर्स चाहिए थे, पर हमबड उसे फोर थाउजन डॉलर्स दे देता है। हमबड हमसे कहता है कि ललीता कैसे भी हो, अगर वो मुर्जा भी जाए, फिर भी उससे हमेशा प्यार करता रहूंगा। कभी भी वो उसे भुला नहीं पाएगा। हमबड फिर से हमें गाड़ी में दिखता है और वो इंजोर्ड हो चुका है। हमबड हमसे कहता है कि ललीता के साथ मैंने जो भी सब किया, वो सब जीजों को में रिग्रेट करता हो। ये सब करने के लिए वो शर्मिंदा है, पर लास्ट टाइम ललीता को मिलने के बाद उसने जो किया, वो उसे रिग्रेट नहीं करता। इसके बाद वो डारेक्ली क्विल्टी जो राइटर था, उसके पास भोच गया। क्विल्टी पर उसने गन लगाई और पूछा, क्या तुम मुझे पहचानते हो। क्विल्टी उसे पहले पहचान नहीं पाया, और उसने कहा कि तुम वही होना, स्टेफ फाजर। क्विल्टी इसे सीरेसली नहीं ले रहा था, अपना ड्रिंग ले रहा था, सिगर्ट पी रहा था, फिर हमबर्ड ने एग्जामिन पर गोली चला ए, क्विल्टी फिर डर गया। क्विल्टी बोला कि मैंने उसके साथ कुछ भी गलत नहीं किया है, मैं वैसे भी कुछ लटकियों के साथ कर नहीं सकता, हमबर्ट उसे मार सकता है तो क्विल्टी उस पर जबग पड़ता है, हमबर्ट फिर से कंट्रोल में आ जाता है, क्विल्टी कहता है कि तुम भे इतने सी का था उसका पीछा पुलिस कर रहे हैं आगे चल कर वो गाड़ी ठोक देता है और एक मांटन के पास आता है यहां पर एक गाव है जहाँ बच्चे खेलने की आवाज आती है हमबड हम से कहता है कि मुझे बच्चों की आवाज है पर मुझे वह अच्छी नहीं लगी उस आवा पर उसकी एज कम है तो उसी साल क्रिस्मस में 1950 में वो चाइल्ड को बर्द देते देते मर गई यहीं मुवी एंड हो जाती है अब अगर हम इस मुवी के कैरेक्टर के बारे में यानि के हमबर के बारे में बात करें तो यह से मुवी हमबर के पॉइंट अव यू से है मैंने या सच्वुष में हुआ था या हमें जानने का कोई भी तरीका नहीं है अगर हम इसे अब्जेक्टिवली देखे तो ललीदा की मदर मर गई थी ललीदा के पास कोई भी ऑप्शन नहीं था तो इसलिए उसे हमबर्ड के साथ रहना पड़ा एक तरह की ललीदा के किन्नैपि ही उस नहीं की थी आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते रहे तो तो बहुत सारी इस चानल को सब्स्राइब कर देजिए और बेल नुटिविशन आइकन दबने मत भूले हम फिर से म में लेंगे और एक नहीं मुविए की साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये